सत्य भक्ति चैनल सुनने वाले सभी श्रोतागणों का हार्दिक अभिनंदन है। आज बात बताते हैं आपको कि नए युग का जन्म होने जा रहा है। जैसा आप सभी सुन भी रहे होंगे, देख भी रहे होंगे, कह रहे हैं कि युग परिवर्तन हो रहा है। ये युग परिवर्तन का काल है। तो अब इस समय दो बातें होनी हैं। एक होना है युग का निर्माण, एक युग का निर्माण है और दूसरी निर्माण से पहले विध्वंस होना। तो जब निर्माण किसी चीज़ का नया हो रहा होता है तो उससे पहले जो होती है उन चीज़ों की साफ़ सफाई भी की जाती है, ऐसा आप सभी को पता होगा। इमारत जब बनाई जाती है तब ज़मीन की खुदाई करनी पड़ती है, मिट्टी को बराबर करना पड़ता है, उसकी कुटाई की जाती है, पिटाई की जाती है, मिट्टी डालकर और सेट करना पड़ता है, गड्ढे भरे जाते हैं, एक तरह से उसको ना उसका पूरा नवीनीकरण कर दिया जाता है। और गड्ढे को ठीक करके जब तक वो सेट नहीं हो जाती ज़मीन पूरी चिकनी बराबर, तब तक उसके ऊपर खुदाई, कुटाई, पिटाई ये सब चलता रहता है और आवश्यकता होने पर और अधिक मिट्टी भी डाली जाती है ताकि वो समतल बन सके। उसके बाद ही दीवार की चिनाई की जाती है। जब कोई दीवार बनानी होगी, नींव बनानी होगी, तो आप चिनाई जब करोगे तो आप प्रॉपर ज़मीन पर ही चिनाई करोगे उसकी। तो उसी तरह से जब नया मंदिर बनेगा, खंडहरी दीवार तोड़ी जाएगी। ये गीत भी एक तरह का गीत है जो लड़कियां गाती हैं कुछ प्रदेशों की, आपने सुना है या नहीं पता नहीं, लेकिन ये सत्य होता है कि जितनी भी पुरानी कुरीतियाँ हैं, पुराने तरह की व्यवस्थाएं हैं, पुराने तरह की वो चीज़ें हैं जो अब आगे आने वाले युग के लिए इम्पोर्टेंट नहीं हैं, आवश्यकता आवश्यक नहीं है, तो उनका अब विध्वंस होगा। क्योंकि भगवान के जब अवतार होते हैं तब वो एक काम करने के लिए नहीं आते हैं। ऐसा नहीं होता कि वो एक ही काम करने के लिए आए हैं, अब वो आ गए तो मतलब इसी तरह के काम करेंगे और नहीं करेंगे, या वो लोगों को सिर्फ ज्ञान और उपदेश देने के लिए आते हैं, ऐसा भी नहीं होता है, या मात्र धर्म की स्थापना के लिए आए हैं, ऐसा भी नहीं होता। भगवान के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारियां होती हैं। वो जब आते हैं तो सबसे पहले अनीति का ध्वंस करते हैं। जिस भी समाज में जिस भी तरह की अनीति, अनाचार, पापाचार, कुव्यवस्था फैली होती है तो सबसे पहले वो उसी का विध्वंस करते हैं। जितने भी समाज में पाप इस समय फैले हुए हैं, आप लोगों को पता ही है, कोई नई चीज़ नहीं है कि लोग पाप कर रहे हैं। कुछ लोग जो कर रहे हैं अभी तक पाप, और वो जिनको आइडिया नहीं लग रहा है कि समय बदल रहा है या ईश्वर का अवतार होने वाला है, तो वो लोग अपनी ज़िंदगी में उसी तरह रमे हुए हैं। रिश्वतखोरी चल रही है, तरह तरह के पाप चल रहे हैं, जिनके नाम लेना भी अपने मुंह से मैं उचित नहीं समझती, पर आप लोग सब विद्वान हैं तो आप जानते हैं कि पाप तो है दुनिया में।
इन्हीं सब का जो विध्वंस होता है उसको करने के लिए ईश्वर आते हैं। भगवान जो अवतार लेते हैं तब कल्याण करने ही नहीं आते। कल्याण तो करते हैं, पर सिर्फ कल्याण करने के लिए आते हैं ऐसा नहीं है, सफाया करने के लिए भी आते हैं। सफाया किए बिना नया कुछ नहीं बन सकता। जब तक पुरानी व्यवस्थाएं हटेंगी नहीं, पुरानी चीज़ें हटाई नहीं जाएंगी। अब ऐसी भी चीज़ें सुनने में भी आपके भी आई होंगी कि जो पुरानी करेंसी है, पुरानी जो धन की लोगों को जमा करने की जो एक इच्छा है या लोगों के अंदर संचय की जो वृत्ति है उसको जमा कर रहे हैं, तो समय के साथ ये चीज़ें, ये चीज़ भी बदलेगी। और निर्माण के लिए ध्वंस हमेशा आवश्यक होता है, क्योंकि जब तक पुराने ध्वंस चीज़ों को ध्वंस नहीं किया जाएगा नया निर्माण नहीं बन सकता है, क्योंकि पुराने पत्ते झड़ते हैं तभी पेड़ पर नए पत्ते आते हैं। दोनों चीज़ें आपस में मिली हुई हैं। एक चीज़ का ध्वंस होता है तो दूसरी चीज़ का निर्माण होता है। एक आदमी मरता है तो दूसरा आदमी जन्म लेता है, और यही सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है ये। और ईश्वर के आने का समय बहुत नज़दीक है, नया युग आरंभ भी होने वाला है। तो आप सब लोग भी अपनी पुरानी जितनी भी बुराइयां हैं उनको छोड़ने का प्रयत्न करें, क्योंकि जो जो लोग नहीं बदल पाएंगे वो सच में समय की धारा में बह जाएंगे। उनको आगे वाले आने वाले युग में प्रवेश उनके लिए मुश्किल है। धन्यवाद मित्रों। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें।